कर देखते हैं फटा फट से कैश बजट सबसे पहले देखते हैं कैस बजट होता के है और कौन बनाता है आप मान लिजिए एक और्गनाईजेशन है ठीक है इस और्गनाईजेशन में दो व्यक्ति मिलके संभाल रहे हैं इसको एक कौन है सर एक है ओनर और एक इसका अकाउंटेंट अब अकाउंटेंट को एक रिपोर्ट बना के हर बार देना होता है अकाउंटेंट ने रिपोर्ट बनाया दिया ओनर को रिपोर्ट बनाया दिया ओनर को और सर क्या रिपोर्ट देता है कैश बुजट का कैश बुजट का मतलब इसकी जिम्मेदारी बनती है कि ये ओनर को बताए कि इसके पास मंथ एंड में मंथ एंड में कितना कैश का बैलेंस है और ये मंथ एंड में कैस का बैलेंस है कितना तो कैसे है ये सारी रिपोर्ट किसको ये दे देगा सर ये ये जाके दे देगा किसको अनर को हर महिने का कैस बजट बनेगा यानि कितना पैसा है सर कैस बजट मैं आप से पूछू न महिने एंड का मेरे पास sales से पैसा आया, 50,000, मैंने purchase किया, 30,000, मैंने rent paid किया, 5,000, तो बताइए मेरे पास कितना balance end में बचा होगा, 15,000, that is cash budget, यह क्या हमारा cash budget है, तो cash budget के अंदर, हमारे पास कितना पैसा आया, और minus हमने कितना payment कर दिया, दोनों को minus कर दो, last का जो balance बच जाता है, उसे क्या बोलते है, cash budget, इसके साथ-साथ, यह मालिक बोलेगा, कि भाईया, एक बात ध्यान रखना, accountant को बोलेगा, कि भाई साथ, एक बात को ध्यान कि कम से कम 5000 महिने के end में हमेशा होना चाहिए, और किसी महिने ऐसा भी होगा, कि इसके पास कितना हुआ, 3000 ही हुआ, तो मालिक कहगा, जा फटा-फट बैंक से loan लेकर, इसको 5000 कर देगा, यानि यह एक level पे cash को maintain रखिएगा, कुछ ऐसा भी बाते बोली जा सकती है, यह मैं बो मैं मैं cash budget बनाऊँगा, तो opening balance होगा या नहीं होगा, जवाब दीजिए, होगा, कितना होगा, simple सी बात है, सर, 15,000 ही होगा, 15, 2-3 दिन के कल सुबह 7 बजे class है, बच्चे time को लेकि confuse हो रहे है, सर, यह तो मैं जल्दी जल्दी आपके लिए कर रहा हूँ, कि जल्दी जल्दी ले ले, और fast track वाले बच्चों का भी मुझे करवाना है, तो इसलिए fast track वाले बच्चों का मैं करवा रहा हूँ, बाकि कल स साथ बजे लूँगा मैं class, अब, जितने भी बच्चे fast track वाले हैं, वो leverage पहले देख लेंगे, उसके बाद, एक मैं schedule दूँगा कि कौन सी classes पहले आपने देखने हैं, अभी hand raise का doubt नहीं लेंगे, अभी बता देंगे, definition अभी नहीं बताया, अभी देखिए आप, पार्मेट बताएंगे, एक question करेंगे, सब समझ में आ जाएगा, मान लेते हैं, हम बनाते हैं तीन मेने का, कुछ ऐसे बनेगा cash budget, ये मान लेते हैं जैन है, ये मान लेते हैं फैब है, ये मान लेते हैं मार्च है, ये मान लेते हैं एप्रेल है, सबसे पहले आपने लिखना है, format देख लीजिए, एपार्ट, सबसे पहले लिखेंगे, ओपनिंग बैलेंज, पर्टिकुलर, एपार्ट, ओपनिंग बैलेंज, ओपनिंग बैलेंज समझ पारें, अभी बताया था जो, ओपनिंग बैलेंज, यानि जनवरी में ओपनिंग बैलेंज होगा, जो दिसंबर का एंडिंग बैलेंज होगा, ऐसे डालते हैं हमने, जरूरी निये चार महने का आए, दो मेने का भी हो सकता है, एक मेने का भी हो सकता है, इसके बाद हम जितने भी receipt होंगे वो लिखेंगे opening balance के बाद सर लिखेंगे हम receipt अब receipt में क्या-क्या हो सकता है सर ये बता दो receipt में हो सकता है number one cash sales cash sales करोगे पैसा receipt होगा number two collection from tatter यहां से भी पैसा आ सकता है number three और क्या आ सकता है आपका और आ सकता है dividend receive और कहां से पैसा आ सकता है asset sold और कहां से पैसा आ सकता है और पैसा आ सकता है मतलब कोई भी जगह हो जरूरी नहीं है के खर्चे से income सही पैसा आए assets बेचने से भी पैसा आएगा तो हमें तो बस इस पे काम करना है receipt आया पैसा हम यहां लिख लेंगे और हो सकता है मान लेते हैं के rent receive और सर एक बात ध्यान रखिएगा तो sales का तो पैसा तो हर मेंने आना तरह है लगबग लगबग हर मेंने sales का पैसा तो आएगा ही आएगा लेकिन collection from debtor हो सकता है एक महने आए एक मेहने debtor ने दिया ही नहीं अगले महने आए और अगले महने आए ये possible है dividend receive हो सकता है कि भाईया इसमें से सिर्फ इसी महिने में dividend receive आया asset sold हर महने थोड़ी बेचेंग asset sold हो सकता है इस महने बेच दिया मैंने asset sold rent receive हो सकता है हर महने एक मंधली rent आ रहा हूँ मेरे पास समझ रहे हो ना यानि पैसा जिस महिने आएगा उस महिने से सीधा डिटेल रखने वाले है इसको करने के बाद हमारा आ जाएगा सर्टोटल यह आ गया सर्टोटल यह आ गया सर्टोटल अब आ जाएंगे हम दूसरे सेक्शन की तरफ लेटेस पैमेंट पैमेंट के अंदर क्या क्या रहेगा मेजरली परचेज पेड टू क्रेडिटर और बताओ कहां कहां पेमेंट हो सकता है वेजिस पेड कर सकते हैं और कहां हो सकता है रेंट पेड हो सकता है और कहाँ हो सकता है कोई assets खरीच सकते है ultimately आपको समझ में आना चाहिए कि सर payment कहीं कभी हो आना ही है creditor को payment कर दिया interest payment कर दिया bank का loan payment कर दिया dividend का payment कर दिया जितने भी payment है यह बड़ा simple सा fund लेके चलता है कोई complicated है नि बस जहां complicated आएगा ना इसमें थोड़ा समझने वाला और ध्यान देने वाला चीज यह है कि debtor ना हमें बहुत घुमाता है भाई अब नहीं देंगे पिछले मैने वाला अभी ले लो उससे पिछले मैने वाला अगले मैने देंगे इस मैने का 10% ले लो फिर बागी का 90% हम दो मेहने में दे देंगे तो जैसे जैसे बूलेगा वैसे वैसे कर लेंगे चलिए sir क्या जरूरी है कि हर मैने क्रेडिटर को पेड हो नहीं जी जिस मैने पेड होगा उस मैने करेंगे जिस मैने नहीं होगा उस मैने नहीं करेंगे क्या वेजिस डिपेंड ओन सिचुएशन मैं मान रहा हूँ हर मैने ऐसा भी हो सकता है outstanding salary का payment किया हो क्या rent paid क्या asset sold जी नहीं बस इस मेहने बेचा इसके बाद फिर कहाने गूम फिर के क्या आएगी totaling की अब यह total आजाएगा total b मान लो इसको a नाम दिया था इसको नाम दे देते हैं b तर यह आगया total b और although हम इसको recept के जगह पर एक और word का इस्तमाल करते हैं inflow और इसके लिए outflow शब्द का भी इस्तमाल किया जाता है अब नीचे बचेगा क्या सर यह सारा काम हो गया तो नीचे क्या बचेगा balance balance जो बचेगा वो क्या बचेगा a minus b जो भी balance बचेगा मान लो यहाँ पर balance बच रहा है ध्यान देना यह balance बचा यह balance उठके यहाँ आ जाएगा समझ रहे हो क्योंकि यह balance last का balance है यह उठके चला गया अगले में नीचे में फिर इसका total करेंगे फिर इसका total करेंगे फिर बचेगा हमारे पास कुछ balance और यह balance उठके समझ रहे हो फिर ऐसे इसका total करेंगे सबका total करने के बाद ये balance उठके और फिर last में total आ जाएगा ये हमारा answer रहेगा तो ये कुछ थोड़ा सा simple सा format है किसका सर? cash budget का आपके सामने देखिए format clear है फिर हम एक question कर लेंगे तो ज़्यादा clear रहेगा बड़ दो तीन दिन का issue कोई ठीक है वंतिका अहाँ दो तीन दिन दिन आज का ही issue है और ये chapter जो है सिर्फ और सिर्फ दो दिन का मैंने बोला है दो दिन maximum तीन दिन doubt और खीच खाच के कर सकते किसी को doubt है यहाँ पर बताईए फिर हम question try करें इसके उपर ये था हमारा basic concept और format आप इसको note कर लिजिए फिर concept देखते हैं question देखेंगे आप इसके जिल आपके साथा के लिए्याभ़ग। आपके सिर्फ मेंंay परJAब